प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप्ड और नेवर मिस अनादर अप्डेट असलाम अलेकूम वेलकम टो मैं चैनल टेक्निक अले मैं अचली शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आप अपने मुबाइल में 3D टाइकर को क्यामरा अप्लिकेशन पर यूज़ नहीं कर पा रहे हैं तो इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को इसका सुलीशन दिखाने वाला हूं अगर आप नॉर्मली व्यू इन 3D वाले आप्शन में के लिए करते हैं तो आपको कुछ इस तरह का अंटरफेस देखने को मिल जाएगा तो जैसा के नीची के दरफ आप देख सकते हैं यहां पर व्यू इन यूर इस पेस का आप्शन अवेलेबल नहीं है जिसके वजह से आप कैमरा अप्लिकेशन पर उसको यूज नहीं कर सकते हैं तो उस फीचर को इनेबल करने के लिए आपको प्ले स्टोर को उपन करना है और यहां सर्च बॉक्स पर जाने के बाद आपको गोगल प्ले सर्वीसेस फॉर एयार करके सर्च करना है तो फस्टो मैं आपको एक अप्लिकेशन मिल जागी तो यहां से इस अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लेना है तो यहां पर मैं इस अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर लेता हूँ इंस्टॉल करने के बाद आपको दोबारा से ब्रॉसर को उपन करना है और सर्च बोक्स पर जाने के बाद टाइगर करके सर्च करना है और नीचे के तरह स्वाइप करेंगे तो आपको वियू इन 3D का एक आप्शन मिल जाएगा इस पर जाने के बाद नीचे के तरह आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको वियू इन जीवर सपयस का ऑपशन मुल जाएगा तो इस वाले आपशन भी क्लिख करना है और यहाँ पर गिफ अकसई वाले आपशन में क्लिख करने के बाद आपको क्यामरा अप्लिकेशन के सारे परमिशन्स को अलाउ कर देना है तो जैसा के कैमरा अप्लिकेशन पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको 3D टाइगर देखने को मिल जाएगा आप इसको स्क्रीन पर कहीं पर भी एड़जेस्ट कर सकते हैं और इसको 360 एंगल पर रोटेट भी कर सकते हैं अगर आप इसके फोटोस कैप्चर करना चाहते हैं तो आपको नीची के तरफ कैप्चर वाले बटन पर टैप करना है जिसके बाद आपको यह फोटोस गैलरी पर देखने को मिल जाएंगे तो इसी तरह आप भी अपने मुबाइल में 3D टैगर को एजी ली यूज़ कर सकते हैं